हेलो gardener दोस्तों, welcome back to my channel Daily Gardening. तो आज हम जिस पौधे के बारे में बात करने जा रहे हैं वो कॉमनली Areca Palm के नाम से जाना जाता है। ये एक बहुत ही सुंदर ऑर्नामेंटल प्लांट है जो कि इंडोर और आउटडोर दोनों ही कंडीशन में बड़ी अच्छी तरह ग्रो करता है। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं इस पौधे के टिप्स और केयर आपको इस पौधे की कैसे करनी है उसके बारे में। तो दोस्तों ये पौधा जैसे मैंने आपको बताया इंडोर आउटडोर कंडीशन दोनों में ही अच्छी तरह ग्रो करता है। बस की फीचर जो इस पौधे के लिए जो की रिक्वायरमेंट होती है वो होती है लाइट। अगर आप इसको घर के अंदर रख रहे हैं तो एक ऐसी जगह रखें जो कि बहुत ही अच्छे से इल्यूमिनेटेड हो, मतलब ब्राइट लाइट वहाँ आती हो या इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो, तो वो इस पौधे के लिए बहुत अच्छा होगा। आप इस पौधे को घर के बाहर भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। डायरेक्ट सनलाइट भी ये पौधा झेल लेता है, लेकिन बस एक ही बात जो हमें ध्यान रखने की होती है कि जो गर्मियों की जो मार्च मंथ के बाद अप्रैल मंथ से लेके जब तक monsoon ना आ जाए तब तक जो तेज़ गर्मी होती है, तेज़ धूप होती है, वो इस पर ना पड़े, क्योंकि जो डायरेक्ट सनलाइट होती है उससे ये होता है कि ये इस पत, इनकी पत्तियों का कलर जो है वो ग्रीनिश येलो येलोइश सा होने लगता है ग्रीन कलर से, और धीमे धीमे करके उसमें ब्राउन स्पॉट्स भी आ जाते हैं और उसके बाद एक जो शाइनिंग होती है पत्तियों की वो ख़त्म हो जाती है। इसलिए आप इसको बिल्कुल गर्मियों की डायरेक्ट सनलाइट से बचाएं। बाकी सभी मौसम में आप विंटर्स में वगैरह में सभी में आप इसको ईज़िली डायरेक्ट सनलाइट में भी ग्रो कर सकते हैं। दूसरी पॉइंट जो इसमें आपको पौधे में, इस पौधे के बारे में आपको जान लेना है कि इसमें जो सॉइल आप इसकी रखेंगे वो आप ध्यान रखिए बिल्कुल भी सॉगी नहीं होनी चाहिए, बंधी हुई सॉइल नहीं होनी चाहिए, अच्छी भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए। आप देखिए मेरे पास कई सारे Areca Palm पौधे हैं, जिनमें से ये जो पौधा है यहाँ पे, इसकी आप मिट्टी देखिए, आप बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी है इसकी, ये बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रुकता है और इसमें जू जड़ें जो होती हैं वो बहुत अच्छे से डेवलप हुई हैं और इसकी वजह से ये प्लांट का साइज़ ये बहुत ही अच्छा ग्रो हुआ है। ये पौधा और साथ ही इसके साथ यहाँ पे ये जो दूसरा पौधा आप देख रहे हैं, ये दोनों पौधे साथ में लगे थे, लेकिन किसी कारण से इसकी मिट्टी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हुई है और ये बंधी हुई मिट्टी ज़्यादा अच्छी, मतलब इसमें दलदली मिट्टी हो गई है इसकी। अभी ये मुझे रिपोर्ट करना है, जिसकी वजह से आप देखिए इसमें ग्रोथ बहुत ही कम हुई है उसके कंपैरिजन में जिसमें इसकी मिट्टी अच्छी थी और जो दूसरा पौधा आपने देखा उन दोनों के कंपैरिजन में जिसकी मिट्टी एकदम भुरभुरी थी, जिसमें पानी बिल्कुल नहीं रुकता है, उसमें ग्रोथ इनकी बहुत अच्छी हुई है। तो आप ध्यान रखें जब भी आप सॉइल का इसका मिक्सचर बनाएं उसमें वो ऐसी सॉइल हो जिसमें पानी ना रुके और मिट्टी भी अच्छी भुरभुरी हो। इसके लिए आप 40% नॉर्मल सॉइल, 40% सैंड और 20% कंपोस्ट का मिक्सचर तैयार कर सकते हैं। ये एक आइडियल मिक्सचर होता है उन सभी पौधों के लिए जिनको ऐसी मिट्टी पसंद हो जिसमें पानी ना रुके।
इस पौधे में आप जब भी वाटरिंग करें तो आप देख लें कि इसकी जो ऊपर की सतह हो मिट्टी की, जिस करीब एक से डेढ़ इंच अंदर भी आप देख सकते हैं कि पूरी तरह सूख जाए, आपकी मिट्टी मतलब हाथ में मिट्टी ना चिपके, तो तभी आप इसमें पानी डालें, वरना आप इसमें पानी ना डालें। और ध्यान बस एक बात का रखें कि आपकी जो मिट्टी है वो दलदली मिट्टी ना बने, जो भी एक्सेस पानी हो वो ईज़िली नीचे होल से प्लांट पॉट के उससे वो निकल जाए। दोस्तों ग्रोइंग सीज़न इसका स्प्रिंग से लेके समर्स में भी रहता है। उस समय ये पौधा बहुत अच्छी तरह ग्रोथ करता है, तो आप उस समय ज़रूर इसमें खाद दे दें। खाद की रिक्वायरमेंट इसकी नॉमिनल होती है, आप नॉर्मल कंपोस्ट इसमें दे सकते हैं। विंटर्स सीज़न में इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो आप कोशिश करें कि उस समय आपको इसमें कोई भी खाद देने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल आप इसमें पानी देते रहें उस समय, एक मॉइस्चर इसकी मिट्टी में बना रहे। साथ ही समर्स में भी आप एक बात ध्यान रखें कि इसकी पत्तियों को आप पानी से स्प्रे ज़रूर करते रहें। इस पौधे में जनरली क्या होता है कि इसमें धूल भी जम जाती है, जिसकी वजह से कई बार हम देखते हैं कि फोटोसिंथेसिस में बाधा आती है। तो आप ध्यान रखिए बीच-बीच में इसकी पत्तियों को पानी के स्प्रे से ज़रूर धोते रहें, उससे इसकी पत्तियाँ बहुत हेल्दी बनी रहेंगी। तो अब बात कर लेते हैं हम इसकी प्रोपोगेशन की। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे इनके अलग-अलग पौधे यहीं पे जड़ों से ही बनते जाते हैं। तो जब आप इसकी रीपॉटिंग करते हैं तो आप उनकी जड़ों को डिवाइड कर सकते हैं और अलग-अलग गमलों में लगा के उनकी, उनको प्रोपोगेट भी कर सकते हैं। दोस्तों ये जो आप पौधा देख रहे हैं सामने, ये मैंने अपने घर के अंदर लगाया हुआ है। इसकी भी मिट्टी में वही चीज़ों का ध्यान रखा गया है। आप देखिए बहुत ही अच्छा हेल्दी पौधा अभी हो रहा है ये। और साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं, ये एक एयर प्यूरीफाइंग प्लांट भी होता है। तो आप इसको जब घर के अंदर रखते हैं तो ये आपके घर के अंदर की एयर को भी प्यूरीफाई करता है। तो अगर आप ये पौधा अपने घर के अंदर रखते हैं तो एक बात का ध्यान रखें कि इसमें प्रॉपर लाइट ज़रूर मिलती रहे। अगर आपका पौधा इस ऐसी जगह रखा हुआ है घर में जहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइट नहीं पहुँच रही है, तो आप ध्यान रखें कि पौधे को बीच-बीच में या मॉर्निंग में या इवनिंग में एक से दो घंटे की सनलाइट ज़रूर मिल जाए। उसके लिए आप इसको डायरेक्ट विंडो के पास रख दें या अपने आउटडोर कंडीशन में आप इसको एक दो घंटे के लिए मॉर्निंग में या इवनिंग में ज़रूर रखें। तो आपका इंडोर पौधा भी बहुत ही अच्छा हेल्दी रहेगा और उसमें प्रॉपर फोटोसिंथेसिस होता रहेगा, उसकी वजह से उसमें ग्रोथ भी आपको बहुत अच्छी देखने मिलेगी। दोस्तों वैसे तो इसमें कोई भी इंसेक्ट्स ईजिली नहीं अटैक करते हैं, लेकिन कभी-कभार इसमें वाइट फ्लाइज, स्पाइडर माइट्स और मीली बग्स या कई और भी कीड़ों का अटैक हो जाता है। उसको देखने के लिए आप ध्यान रखें कि जनरली वो पत्तियों के नीचे आपको देखने मिलेंगे, सफ़ेद सफ़ेद उसमें आपको देखने मिलेगा, तो आप समझ सकते हैं कि उसमें इंसेक्ट्स का अटैक हो चुका है। इसके लिए आप तीन एम एल नीम ऑयल का एक लीटर पानी में घोल के एक मिक्सचर बना लें और इसकी पत्तियों पर डायरेक्टली स्प्रे कर दें। उससे किसी भी तरह के अगर कोई पेस्ट वगैरह इस पर लगे होंगे तो वो ज़रूर इसमें ख़त्म हो जाएंगे।
तो दोस्तों, आज आपने जाना एक बहुत ही अच्छे इंडोर और आउटडोर Areca Palm प्लांट के बारे में। मैं आशा करता हूँ कि ये आपके घर में भी इसी तरह हेल्दी बना रहेगा। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, आपको इससे कोई नई जानकारी मिली हो, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें। Thank you.